नमस्ते। NCERT ने 2023 में जो पुस्तकों के संस्करण जारी किए हैं, ये नए रूप में हैं, इनमें कुछ बदलाव किए हैं। कक्षा 11 हिंदी ऐच्छिक यानी हिंदी इलेक्टिव सब्जेक्ट के लिए जो पुस्तक पढ़ी जाती है, पढ़ाई जाती है, वह है अंतरा भाग एक। अंतरा भाग एक के इस नए संस्करण में कौन-कौन से पाठ आपको सत्र 2023-24 के लिए पढ़ने हैं, इन्हें अब हम देखते हैं। तो पहला पाठ है ईदगाह, पाठ संख्या दो है दोपहर का भोजन, पाठ संख्या तीन टॉर्च बेचने वाले, पाठ संख्या चार गूँगे, पाठ संख्या पाँच ज्योतिबा फूले और पाठ संख्या छह खाना बदोश, पाठ संख्या सात उसकी माँ, पाठ संख्या आठ भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है। अब देखते हैं काव्य खंड, आठ पाठ हो गए आपके ये गद्य खंड के, और काव्य खंड के जो पाठ आपको पढ़ने हैं, पहला है कबीर, इसके दो, इसमें दो पद हैं। दूसरा है सूरदास के पद पढ़ने आपको। तीसरा पाठ है देव, इनकी रचनाएँ, और पाठ संख्या चार काव्य खंड में संध्या के बाद कविता है। पाठ संख्या पाँच महादेवी वर्मा जी की कविता जाग तुझको दूर जाना है, और पाठ संख्या छह बादल को घिरते देखा है। पाठ संख्या सात हस्तक्षेप कविता, पाठ संख्या आठ घर में वापसी। तो इस तरह से कुल आठ पाठ आपको पढ़ने हैं। यहाँ महादेवी वर्मा जी की एक ही कविता आपको पढ़नी है, जाग तुझको दूर जाना। तो इस तरह से हमने देखा आपको कुल सोलह पाठ इस कक्षा में पढ़ने हैं, आठ गद्य खंड के और आठ काव्य खंड के। कक्षा ग्यारह हिंदी ऐच्छिक विषय के लिए पूरक पाठ्य पुस्तक अंतराल भाग एक पढ़नी है 2023-24 के सत्र में। जो पाठ इस पुस्तक में आपको पढ़ने हैं वे हैं हुसैन की कहानी अपनी जबानी और आवारा मसीहा। ये दो पाठ ही आपको इस पुस्तक में पढ़ने हैं। हिंदी की पुस्तक अभिव्यक्ति और माध्यम, जनसंचार माध्यम और लेखन, सृजनात्मक लेखन और व्यवहारिक लेखन सिखाती है और कक्षा 11-12 के लिए एक ही पुस्तक है। कक्षा 11 के ऐच्छिक विषय, कक्षा 11 हिंदी ऐच्छिक विषय के जो छात्र हैं उन्हें इस पुस्तक में से कौन-कौन से पाठ इस सत्र में पढ़ने हैं। तो पहला पाठ है जनसंचार माध्यम, दूसरा पाठ है पत्रकारिता के विविध आयाम, तीसरा पाठ यहाँ आपको पढ़ना है पाठ संख्या नौ डायरी लेखन की कला, पाठ संख्या दस कथा पटकथा और पाठ संख्या चौदह पंद्रह आपको पढ़ने हैं। पाठ संख्या सोलह आपको नहीं पढ़ना। हिंदी ऐच्छिक विषय के छात्रों के लिए यह है। तो चौदह है कार्यालयी लेखन और प्रक्रिया और पाठ संख्या पंद्रह स्ववृत्त यानी बायोडेटा लेखन और रोजगार संबंधी आवेदन पत्र। इन सभी विषयों पर वीडियो पार्ट मैंने बनाए हुए हैं, आप देख सकते हैं। हिंदी ऐच्छिक यानी हिंदी इलेक्टिव कोर्स संख्या 002 कक्षा 11 जो छात्र वर्ष 2023-24 में पढ़ रहे हैं और सीबीएसई के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए यह प्रश्न पत्र का pattern है कि वार्षिक परीक्षा में 80 अंकों के लिए किस प्रकार का प्रश्न पत्र होगा। प्रश्न पत्र दो खंडों में होगा, अ और ब, और 80 अंकों का होगा जो तीन घंटे में आपको हल करना है। हिंदी विषय 100 अंकों का है 20 अंक आंतरिक मूल्यांकन के लिए होते हैं, जिसमें श्रवण वाचन का मूल्यांकन 10 अंक के लिए होता है और उसकी गतिविधियाँ आपके स्कूल में कराई गई होंगी और परियोजना कार्य दिया जाता है, जिसे हम प्रोजेक्ट वर्क भी कहते हैं तो उसके दस अंक होते हैं। तो आंतरिक मूल्यांकन बीस अंक का और अस्सी अंक की वार्षिक परीक्षा, जो लिखित परीक्षा है। इसमें खंड अ और खंड ब है। खंड अ में वस्तुपरक क्वेश्चन है चालीस अंकों के और खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न होंगे चालीस अंकों के। प्रश्न एक अपठित गद्यांश का होगा और प्रश्न दो अपठित पद्यांश का होगा और दस अंक के अपठित गद्यांश के प्रश्न होंगे और अपठित पद्यांश के आठ बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। तो कुल 18 अंकों के लिए अपठित गद्यांश और पद्यांश हैं। उसके बाद जो प्रश्न होगा वो अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक के आधार पर होगा और जो पाठ आपके निर्धारित है पाठ्यक्रम में उन पर आधारित होगा। इसमें जो प्रश्न पूछे जाएँगे वे भी बहुविकल्पात्मक प्रश्न होंगे, पाँच प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा तो कुल मिलाकर पाँच अंक के एमसीक्यूज अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक से होंगे। उसके बाद जो प्रश्न होंगे वे पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक से बहुविकल्पात्मक प्रश्न होंगे और इनमें पठित काव्यांश और पठित गद्यांश दिया जाएगा। पठित काव्यांश जो भी दिया गया आपके पढ़े हुए पाठों में से, उसमें से पाँच बहुविकल्पात्मक प्रश्न पूछे जाएँगे और पाँच अंक का यह है। और उसके बाद जो प्रश्न होगा पठित गद्यांश का, उसमें भी पाँच बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएँगे जो कि पाँच अंक का है। तो इस तरह से पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक से दस अंक के बहुविकल्पात्मक प्रश्न प्रश्न इस प्रकार पूछे जाएँगे। जो उसके बाद अगला प्रश्न होगा पूरक पाठ्य पुस्तक अंतराल भाग एक से बहुविकल्पात्मक प्रश्न होंगे, सात प्रश्न होंगे।
जो पाठ आपको पढ़ने हैं उन्हें अच्छे से पढ़िए, कहीं से भी ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सात प्रश्न होंगे और सात प्रश्न के उत्तर आपको अगर सही सही आते हैं तो पूरे के पूरे अंक आपको मिल सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं खंड ब, वर्णनात्मक प्रश्नों का खंड है ये, चालीस अंक का यह भी है। इसमें अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक के आधार पर जो इकाई दो सृजनात्मक लेखन पाठ नौ, दस और इकाई तीन व्यवहारिक लेखन पाठ चौदह और पंद्रह जो निर्धारित पाठ हैं, उन पर आधारित प्रश्न होंगे। तो यहाँ देखते हैं कि पहला प्रश्न इसमें क्या है। दी गई स्थिति और घटना के आधार पर, यानी विषय दिए जाएँगे, कोई स्थिति दी जाएगी या घटना बताई जाएगी, उस पर आपको दृश्य लेखन करना है और इसमें चॉइस मिलेगी। लगभग 120 शब्दों में आपको लिखना है। पाँच अंक का यह प्रश्न होगा। इसके बाद पत्र लेखन से संबंधित प्रश्न होगा, जिसमें औपचारिक पत्र या स्ववृत्त लेखन या रोज़गार संबंधी आवेदन पत्र लिखने के लिए कहा जा सकता है। चॉइस आपको मिलेगी, लगभग 120 शब्दों में से लिखना है। पाँच अंक का यह भी प्रश्न है। प्रश्न संख्या तीन, व्यावहारिक लेखन से संबंधित प्रश्न का है। इसमें एक ही प्रश्न आपको करना है और विकल्प आपको मिलेगा। तीन अंक का यह प्रश्न होगा। उसके बाद जो प्रश्न आपको दिया जाएगा अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक से पठित पाठों पर आधारित, उसमें दो प्रश्न आपको करने हैं। दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में लिखने हैं। एक प्रश्न जो है वह दो अंक का होगा। पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग एक और अंतराल भाग एक से किस प्रकार के प्रश्न होंगे? तो अंतरा भाग एक के काव्य खंड से दो प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न काव्य खंड पर आधारित तीन प्रश्न दिए जाएँगे। इनमें से केवल दो प्रश्न आपको हल करने हैं और प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है। इसे लगभग चालीस शब्दों में आपको लिखना है इसका उत्तर। और जो दूसरा प्रश्न होगा काव्यखंड से, वह काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या का होगा। इसमें दो काव्यांश दिए जाएँगे, किसी एक की सप्रसंग व्याख्या लिखनी है लगभग सौ शब्दों में, और यह लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, इसलिए छह अंक का यह प्रश्न है। गद्य खंड पर आधारित तीन प्रश्न पूछे जाएँगे, जिनमें से कोई दो प्रश्न करने हैं। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है, लगभग चालीस शब्दों में उत्तर लिखना है। गद्य खंड से अगला प्रश्न गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या का है। पढ़े हुए पाठों में से गद्यांश आपको दिए जाएँगे और सप्रसंग व्याख्या आपको करनी है। यह भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, छह अंक का एक प्रश्न है, लगभग सौ शब्दों में इसका उत्तर लिखना है। चॉइस आपको मिलेगी। अंतराल भाग एक इसके जो निर्धारित पाठ हैं, उनमें से कोई दो प्रश्न पूछे जाएँगे और एक ही आपको अटेम्प्ट करना है, एक का ही उत्तर लिखना है, यह तीन अंकों का होगा। तो इस तरह से हमने देखा अंतरा भाग एक, अंतराल भाग एक और अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक के पाठों पर आधारित प्रश्न किस तरह से पूछे जाएँगे, इनका अंक भार क्या है। और हमने जाना कि पठित काव्यांश और गद्यांश से बहुविकल्पात्मक प्रश्न किस तरह से होंगे, पूरक पाठ्य पुस्तक हमें कैसे तैयार करनी है। तो कुल मिलाकर आपके प्रश्न पत्र का pattern इस प्रकार का होगा और इसको ध्यान में रखते हुए आप वार्षिक परीक्षा की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। धन्यवाद।